A very good IMC to all lovely IMCians और जैसे कि मुझे पूरी उम्मीद है कि हम सभी स्वस्थ हैं, मस्त हैं, अपने परिवार और अपने लवली आईएमशियंस के संग व्यस्त हैं राइट और now I am live on dancing crown percent page और हमारे बीच में मुझे यहाँ पर दिख रहे हैं हमारे बहुत ही डायनामिक पर्सनालिटी और बहुत ही डायनामिक लीडर और मैं देख रही हूँ कि काफ़ी तेज़ी से संख्या बढ़ रही है Anu Prajapati ji. So most welcome on this page और Ravinder Kewat ji very good I M C Ramesh Gupta ji very good I M C Anjali Mukesh ji very good I M C Anu Prajapati ji again very good I M C Hans Rajpal ji very good I M C R N Singh ji sir very good I M C Mohit Goswami ji हमारे कानपुर के शेर और इनके साथ में बहुत सारे सवा शेर भी हैं इनके टीम में so most welcome on this page और उषा देवी जी, हमारे श्रवण जी, जो कि बहुत ही बेहतरीन लीडर हैं और आपका बहुत बहुत स्वागत है सर। और Chetan Patil ji very good I M C और मोहित गोस्वामी जी अगेन क्या बात है, बहुत प्यारे प्यारे स्टिकर भेज रहे हैं सर। और इनके स्टिकर को देख करके मुझे जैसे लग रहा है कि मैं आ, सामने फेस टू फेस बात कर रही हूँ मोहित जी से, है ना? सो, क्या बात है, बहुत ही तेजी से मैं देख रही हूँ। बीजू जी हमारे very good I M C Jaish Aditya ji हमारे प्रयागराज से, जो कि हमारे बैनर एंड ऑल का काम देखते हैं और मोस्ट वेलकम जैश जी। और Meera Yadav ji very good I M C Adil Sheikh ji very good I M C और Sushovan Mukherjee very good I M C और सत्यपाल जी हमारे प्रयागराज की धरती से बहुत ही dynamic personality very good I M C और साथ ही साथ मिन, Minati Raha ji very good I M C Anjali Mukesh ji very good I M C बहुत ही तेजी से मैं देख रही हूँ कि लोग कनेक्ट हो रहे हैं और आप सबको देख करके नो डाउट फ्रेंड्स आप सबके कमेंट्स को देख करके मेरी भी जो एक्साइटमेंट का जो मेरा लेवल होता है वो बहुत हाई हो जाता है और मैं बहुत हैप्पी रहती हूँ आप लोगों से के बीच आ करके। सो, हमारे बीच में है doctor Arun Pandey ji sir very good I M C Imam ji very good I M C Mohammad Arif ji very good I M C Balram Kushwaha ji very good I M C and again Sandhya Rani ji very good I M C क्या बात है। और Adil Sheikh ji how are you ma'am yes I am also happy fine and गर्दा है ना? सो, संचिता जी और मोहिनी अभिषेक कश्यप जी हमारी बहुत ही ज़बरदस्त डायनेमिक लीडर और अगर मैं बात करूँ तो मेरी भाभी है ना? सो, Renu Singh ji Manish Soni ji welcome HEBA KHAN ji good I M C very good I M C Manish sir और हमारे इलाहाबाद की धरती के बहुत ही डायनेमिक लीडर हैं और कहीं ना कहीं बिजनेस को बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से बढ़ा रहे हैं और इनके बिजनेस को मैं देख रही हूँ कि काफ़ी अच्छी ग्रोथ जा रही है और इनकी टीम को बहुत बहुत शुभकामनाएं इनके सफलता के लिए और उन सब के अचीवमेंट के लिए और उन सब की ग्रोथ के लिए। Vijay Saxena ji very good I M C Mohammad Mohi ji very good I M C Virendra Kushwaha ji good I M C Ruchi Rai ji very good I M C Rakesh Prajapati ji ज़बरदस्त ma'am thank you thank you so much Govind Chaurasia ji very good IMC Shailendra Mishra ji very good IMC और अरविंद मिश्रा जी हमारे Muskan herbal India very good IMC Hansraj ji very good IMC और Aman Aman Kumar Gupta ji very good IMC Shams Ilyas ji very good IMC Vijay Shankar ji very good IMC so friends आप सभी इसी प्रकार से अपने कमेंट्स अपने बनाए रखें। Gaurav Dubey ji very good IMC Mithai Lal ji very good IMC Dilip Kumar ji very good IMC अपने कमेंट्स को यूँ ही आप बरकरार रखें और अपने लाइक्स को यूँ ही बरकरार रखें ताकि मुझे फील होता है कि नहीं, वाकई में बात आईएमसीएंस के बीच हो रही है और वो अपनापन मुझे कहीं ना कहीं महसूस होता रहता है राइट और मैं देख रही हूँ कि संख्या भी बढ़ती जा रही है और आप सबको मैं कहना चाहूँगी कि आप आज के सेशन को प्रमोट कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने लेवल से ताकि जो अब तक इस सेशन में नहीं आ पाए हैं वो इस सेशन का लाभ आपके थ्रू ले सके। तो आप अपने थ्रू इस सेशन को शेयर कर सकते हैं ताकि ये वीडियो, ये टॉपिक, ये नॉलेज आप और आपके पूरे ग्रुप में जाए, क्योंकि फ्रेंड्स ये बिज़नेस खुद के लिए नहीं होता, ये बिज़नेस अपनों के लिए होता है, राइट? तो अपनों के लिए अगर हम बिज़नेस करने आए हैं तो फ्रेंड्स हमें इस सेशन को शेयर करना है, क्योंकि उनको मेरी इच्छा है कि वो भी हमारे साथ में चेयरमैन बने, राइट? तो फ्रेंड्स आज के इस सेशन का मैं आगाज़ करती हूँ और एक बहुत ही शानदार जानदार साउंड है और हमारा बहुत ही फेवरेट सॉन्ग है आईएमसी का, क्योंकि मैं अगर रियली बोल रही हूँ फ्रेंड्स कि मेरा जो सॉन्ग है फेवरेट सॉन्ग मुझे आईएमसी के सॉन्ग लगते हैं और मैं कहीं ना कहीं आईएमसी के ही सॉन्ग को सुनना पसंद करती हूँ। और आज के सेशन में भी मैं बहुत ही शानदार म्यूजिक के साथ आज के प्रोग्राम का आगाज करूँगी और फिर टॉपिक क्लियर करूँगी कि आज का टॉपिक क्या है। आप तब तक इस सेशन को शेयर कर सकते हैं। और एक बार मैं देख रही हूँ हमारे अभिषेक कश्यप जी हैं और भी बहुत सारे लीडर हैं, नगीना गुप्ता जी हैं, सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप सभी इस पेज पर आए हैं। और आज आप सबका मेरी सफलता में बहुत बड़ा योगदान है, मेरी इस जर्नी में बहुत बड़ा योगदान है। तो मैं चाहूँगी कि आप सब यूँ ही बरकरार रहें और हम इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। IMC
IMC IMC IMC IMC IMC
IMC good IMC IMC good IMC. मात पिता बीमार हो कोई ना डॉक्टर पे जाए, निरोगी जीवन जीने को आईएमसी अपनाए। IMC good IMC IMC good IMC. मात पिता बीमार हो कोई ना डॉक्टर पे जाए, निरोगी जीवन जीने को आईएमसी अपनाए।
आप कभी बीमार हो कोई ना डॉक्टर के जाए,
निरोगी जीवन जीने को आईएमसी अपनाए। गरीबी होगी दूर यहाँ।
गरीबी होगी दूर सदा, हर बार होगा खुशहाल यहाँ।
गरीबी होगी दूर यहाँ, परिवार
होगा खुशहाल यहाँ।
पूरे करने को सपने IMC में आए, पूरे करने को सपने IMC में आए। IMC good IMC IMC good IMC दुनिया से प्यारी
IMC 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 पूरे करने को सपने
दिल को प्यारी है जान हमारी और हम बलहारी।
IMC में आए, पूरे करने को सपने IMC में आए। IMC good IMC IMC good IMC Mohammad Mudassir Alam ji good IMC very good IMC Radhe Shyam ji very good IMC Govind Chaurasia ji again good IMC Ravindra Kiwa ji good IMC Rishi Dubey ji good IMC और हेमा बिस्वाल जी गुड IMC
मंजिलें उनको मिलती है
जिनके सपनों में जान होती है,
पंखों से कुछ नहीं होता,
हौसलों से उड़ान होती है। क्या बात है।
के लिए
सभी को काम करना है, हमें आकाश से ऊंचा वतन का नाम करना है। IMC good IMC IMC
good IMC बोले जोर से बोले प्यार से बोले
IMC good IMC सब कमेंट्स में लिखे good IMC good IMC good IMC पूरे करने को सपने IMC में आए, पूरे करने को सपने IMC में आए।
से बोले मिलके बोले
IMC good IMC
लक्ष्य न
ओझल होने कदम मिला कर चल,
पाए, मंजिल तेरे पग चूमेगी,
आज नहीं तो कल। पूरे करने को सपने IMC में आए, पूरे करने को सपने IMC में आए। IMC good IMC IMC good IMC
सुबह को बोले शाम को बोले रात को बोले जागते बोले सोते बोले में बोले
क्या बात है। गुड IMC गुड IMC गुड IMC गुड IMC पूरे करने को सपने IMC में आए, पूरे करने को सपने IMC में आए। IMC good IMC IMC good IMC क्या बात है, बहुत अच्छा लग रहा है सॉन्ग, बंद करने का मन नहीं कर रहा है।
तलवारों से डरते हैं हम अपनी धुन के पूरे हैं, जो
जो कहते हैं वो करते हैं।
IMC
Good IMC IMC good IMC good IMC।
मैं भी बोलूं पापी बोले, हर गाँव बोले, हर शहर बोले, ये देश बोले, हर देश बोले।
Good IMC good IMC good IMC good IMC good IMC पूरे करने को सपने IMC में आए, पूरे करने को सपने IMC में आए IMC सो क्या बात है very good IMC to all my lovely IMCians और uh, कितना शानदार सॉन्ग था। रियली बोल रही हूँ फ्रेंड्स की सॉन्ग ने मेरे अंदर भी एक्स्ट्रा एक्साइटमेंट डाल दिया, क्योंकि बहुत अच्छे वर्ड्स थे, आप सबने सुना रहा होगा, है ना, कि मंजिल तेरे पग चूमेगी आज नहीं तो कल, क्योंकि जिनके अंदर पेशेंस होता है, बोला नहीं जाता है पेशेंस is virtue, सब्र का फल हमेशा मीठा होता है, राइट। सो मैं कहना चाहूँगी आप सभी को कि आपने गाने से सीखा होगा कि आज हम सभी जो लवली आईएमशियंस हैं, जो वाकई में सिस्टम के साथ में हैं, आज हर दिन हमारा कहीं ना कहीं IMC से भरा होता है। सुबह को बोलो गुड IMC, शाम को बोलो गुड IMC, रात को बोलो गुड IMC, सपने में बोलो गुड IMC। क्योंकि ऐसा क्यों है? क्योंकि हमने अपना जीवन IMC में देख लिया है। क्लियर हो रहा है, है ना? सो फ्रेंड्स, मैं देख पा रही हूँ कि यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं और उनको परिचय देना भी ज़रूरी है, क्योंकि कई बार लोग सोचेंगे कि मैडम आ तो गए मगर इनका नाम क्या था। तो फ्रेंड्स, परिचय देना ज़रूरी है। मेरा नाम मिस HEBA KHAN है, मैं एम्बेसडर स्टार हूँ IMC brand में। और अगर मैं बात करूँ तो आज से कुछ समय पहले मेरी एक स्टूडेंट लाइफ थी और उस स्टूडेंट लाइफ में मैंने इस बिज़नेस की पावर को जाना था। मैं एज अ स्टाफ इस बिज़नेस में आई थी, बट मैंने माहौल की ताकत को समझा और मैंने माहौल को समझने के बाद फ्रेंड्स मैंने अपने आप को इस सिस्टम में मैंने कनेक्ट किया। और आज अगर मैं बात करूँ फ्रेंड्स की मैं एक बहुत ही मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती थी, मुझे हर एक एक पैसे की बहुत ज़्यादा कीमत पता होती थी, है ना। और मगर फ्रेंड्स आपको मैं कहना चाहूँगी कि जब मैंने IMC जैसे सिस्टम को मैंने जाना और मैंने ईमानदारी के साथ मैंने काम किया, तो फ्रेंड्स आज पूरी तरीके से मेरा जीवन बदल चुका है ड्यू टू IMC। यानी कि पैसे की कीमत तो नो डाउट अभी भी मुझे है, बट पहले के समय में क्या होता था फ्रेंड्स कि जिस सामान को लेना चाहती थी जिस वक्त पे, वो हमारे हाथ में नहीं होता था, क्योंकि वहाँ पे हमारे पास लैक ऑफ मनी होती थी। और मैं चाहूँगी सबसे पहले फ्रेंड्स कि आज हमारे जीवन के करता धरता, मेरे लाइफ चेंजर, वो कोई और नहीं फ्रेंड्स, हम सबके बीच में है डीएन सिंह क्राउन प्रेसिडेंट के नाम से, और गुड IMC Hiba जी लिख रहे हैं। तो sir Gurudev, Mahagurudev, very good IMC sir. और आज सर आपका आशीर्वाद और आपका साथ है जो आज मैं इस लायक बन पाई, वरना फ्रेंड्स अगर मैं पहले से अगर किसी लायक होती तो मैं IMC में नहीं होती, है ना, या फिर डीएन सर के सानिध्य में नहीं होती, है ना। तो मेरा कहना है फ्रेंड्स आप सभी से कि आज IMC में कैसे जीवन बदल गया कि भाई आज जिस चीज़ पे हाथ रखो वो अपनी होती है। पहले के समय पे कॉलेज जाने तक के लिए बेहतरीन चीज़ें नहीं हुआ करती थी, किराए तक नहीं हुआ करता था बेहतर, बट फ्रेंड्स आज IMC की पावर है, IMC में वर्क करने के वजह से फ्रेंड्स आज मैं खुद की कार मैं मेंटेन करती हूँ, Tata Altroz top model dual tone है वो मैं मेंटेन करती हूँ और यूपी की पहली कार अचीवर हूँ। और जब मैंने इस काम को शुरू किया था फ्रेंड्स तो माहौल भी नहीं था महिलाओं का, इस उत्तर प्रदेश में IMC में। बट मैंने एक डिसीज़न लेकर के मैंने काम किया कि नहीं, मुझे महिलाओं के लिए कुछ करना है, महिलाओं के लिए कुछ बनना है, मुझे महिलाओं के लिए प्रेरणा स्रोत बनना है और ये एक मेरा मिशन था और एक रीज़न था जिसके तहत मैंने फ्रेंड्स काम किया और मैं पूरे उत्तर प्रदेश की पहली IMC की चेयरमैन बनी, जो कि हमारा एक वीआईपी लेवल होता है, राइट। और साथ ही साथ फ्रेंड्स ये सारे अचीवमेंट तो नो डाउट मेरे हैं ही हैं और आज मेरे टीम में भी बहुत सारे अचीवमेंट हैं और बहुत बहुत सारी प्रॉपर्टी भी आज मैंने ड्यू टू IMC मैंने परचेज किया IMC की कमाई से। बट फ्रेंड्स आज मैं अपने बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगी। मेरी सक्सेस जर्नी आप सभी रूही एंजल जी हमारे बीच में हैं और हमारे बीच में शिवानी ककोटी जी हैं। और फ्रेंड्स मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में तो नहीं जाऊंगी कि मेरी सक्सेस जर्नी क्या थी, क्योंकि देखिए फ्रेंड्स होता नहीं है कि अभी आप देख सकते हैं कि ये पीछे पूरे प्रूफ लगे हुए हैं मेरे, जो जो मैंने IMC में हासिल किया है, है ना। और बहुत बहुत शुक्रिया मैं कहना चाहूँगी आज इतने बेहतरीन सिस्टम को जिन्होंने जन्म दिया, IMC international marketing corporation private limited, जो कि लुधियाना पंजाब का आयुर्वेदिक ब्रांड है। और फ्रेंड्स अगर मैं बात करूं तो आज इतने बेहतरीन सिस्टम को जिन्होंने जन्म दिया वो कोई और नहीं फ्रेंड्स, IMC के जन्मदाता श्री अशोक भाटिया सर और साथ ही साथ हमारे इस सिस्टम को बहुत ही स्मूथली चलाने वाले श्री सत्यन भाटिया सर के लिए मैं चाहूँगी हमारे मैनेजिंग डायरेक्टर दोनों के लिए, दोनों ही शख्सियत के लिए एक शानदार तालियां होनी चाहिए फ्रेंड्स, राइट। एक क्वेश्चन आया है प्रदीप चावले जी का कि मैम सेल को कैसे बढ़ाएं, प्लीज़ बताएं। सर मैं आपके सभी क्वेश्चन का आंसर मैं दूंगी, अभी आप मेरे सेशन में कनेक्ट रहिए, आपको विद इन 45 मिनट आपको सारे क्वेश्चन के आंसर मिल जाएंगे, राइट। सो फ्रेंड्स आपको मैं कहना चाहूँगी, क्योंकि कल भी एक क्वेश्चन था, उस क्वेश्चन को भी आज मैं क्लियर करूंगी, है ना। तो फ्रेंड्स आज मैं अगर बात करूं इतने बेहतरीन पवित्र सिस्टम को जिन्होंने हमारे उत्तर प्रदेश में जन्म दिया, जिनके वजह से आज ये उत्तर प्रदेश में बिजनेस आया और उनको उत्तर प्रदेश का भागीरथी बोला जाता है और हम सबके ग्रेटेस्ट अपलाइन आदरणीय डॉक्टर अजय कुमार शर्मा सर के लिए मैं चाहूँगी एक शानदार तालियां होनी चाहिए। और साथ ही साथ फ्रेंड्स अगर मैं बात करूँ कि जैसे मैंने आपको बताया अपनी सक्सेस जर्नी में कि मैं IMC में एज अ स्टाफ आई थी, मैं जिनके यहाँ पर जॉब करने के लिए गई थी, जिन्होंने मुझे तीन हज़ार रुपये महीने की सैलरी पे रखा था। और फ्रेंड्स मैंने जब मैंने जब उनके माहौल को देखा, मैंने जब उनकी बातों को सुना, जब मैंने उनके लोगों की बातों को सुना, तो फ्रेंड्स मैंने इस काम को शुरू किया। और आज अगर मैं बात करूँ फ्रेंड्स की वो ऐसे बॉस जिन्होंने मेरे माइंड से एक एम्प्लॉय को सॉफ्टवेयर निकाल करके एक मालिक का सॉफ्टवेयर अपलोड किया और वो कोई और नहीं फ्रेंड्स आज हमारे बीच में हमारे मौजूद हैं और हम सबके लाइफ चेंजर। और मैं अगर बात करूं तो गुरुओं के गुरु, महागुरु, IMC के record breaking crown and star और सिंह is king आदरणीय डॉक्टर डीएन सिंह सर के लिए फ्रेंड्स मैं चाहूंगी एक जोरदार तालियां होनी चाहिए। और फ्रेंड्स आज मैं IMC में मैंने तो बहुत सारी चीज़ें मैंने हासिल किया और आज बहुत सारी चीज़ें हासिल करने की ओर मैं बढ़ भी रही हूँ। और आज मेरी टीम में भी बहुत सारे ऐसे अचीवर्स हैं, बहुत सारी ऐसी महिलाएं हैं, बहुत सारे ऐसे मेल हैं। आज अगर मैं बात करूँ पूरे उत्तर प्रदेश में अगर महिलाओं में एक बड़ा लेवल है तो आज मेरी टीम में है और प्राउड होता है कि कुछ बेहतर कर पा रही हूँ और अगर अभी जर्नी में हूँ तो और लोगों के लिए बेहतर करने की मेरे को फ्रेंड्स उम्मीद है, राइट। तो फ्रेंड्स आज अगर मैं बात करूं तो आज अभी रिसेंटली आप सबने देखा रहा होगा, मुझे एक बहुत ही शानदार अचीवमेंट मैंने अचीव किया मतलब कि आईडीएसए के द्वारा इंडियन डायरेक्ट सेलिंग एसोसिएशन के द्वारा फ्रेंड्स मुझे सम्मानित किया गया कि महिलाओं में मैंने बेस्ट काम किया और 2022 में मुझे उन्होंने चूज़ किया और मुझे उस अवार्ड से सम्मानित किया। और वो फ्रेंड्स वो सम्मान, वो इतनी बड़ी पहचान फ्रेंड्स किसी और के वजह से नहीं, मेरे वजह से नहीं, सिर्फ और सिर्फ आप सबके वजह से मिल पाई है। क्योंकि फ्रेंड्स अगर आपका ये प्यार, आपका ये लगाव, आपका ये रिलेशन हमारे साथ नहीं होता तो मुझे नहीं लगता था कि आज मैं उस मुकाम पे, इस मुकाम पे मैं पहुंच पाती या फिर मैं उस अच्छी, उस अवार्ड को लेने के हकदार होती। क्योंकि आप सबका इसमें बहुत बड़ा योगदान है और मेरी उम्मीद है कि आज आगे भी आप सबका बहुत प्यार, आशीर्वाद, साथ सब कुछ मेरे साथ बना रहेगा और मेरे को भी उम्मीद है कि मैं भी हमेशा आप लोगों के साथ उसी तरीके से पेश आऊँ और मेरा पैसा, मेरा अचीवमेंट मेरे जेब में हो, मेरे माइंड में ना हो, राइट? क्योंकि पैसा जब जेब में होता है तो सामने वाले से हम रिलेशन बिल्ड करते हैं, मगर वो पैसा जब दिमाग में चला जाता है ना फ्रेंड्स, तो हम रिलेशन भूल जाते हैं। तो मैं चाहूँगी कि ईश्वर मुझे हमेशा ऐसा रखे कि मेरा जो भी अचीवमेंट हो, मेरा जो भी इनकम हो, मेरी जो भी लेवल्स हो, वो हमेशा मेरी जेब में हो, ना कि मेरे माइंड में हो। और फ्रेंड्स आपको मैं एक बहुत बड़ी खुशखबरी देना चाहूँगी जो कि मेरे लिए है और मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड थी इस खुशखबरी को लेकर के कि अभी रिसेंटली आप सबने देखा रहा होगा कि लास्ट मंथ मई में मैंने I D से अवार्ड जब मुझे मिला तो वहाँ पर मेरा एक वीडियो था जो कि मैंने अपने इंस्टाग्राम की आईडी पे मैंने डाला, HEBA KHAN ज़ीरो थ्री मेरी इंस्टाग्राम आईडी है। वहाँ पे मैंने जब उस वीडियो को अपलोड किया तो फ्रेंड्स आज अगर मैं बात करूँ, आप सबके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी हो सकती है कि आज मेरा जो इंस्टाग्राम फॉलोवर है वो मेरे twenty three thousand four hundred followers हो चुके हैं। जबकि अगर मैं बात करूं तो फ्रेंड्स अपने आईएमसी सिस्टम, मतलब आईएमसी का जो हमारा पेज है उसके मात्र इक्कीस हज़ार समथिंग मतलब कि फॉलोअर्स हैं। बट आज आईडीएसए और आईएमसी की वजह से, खासतौर से आईएमसी की वजह से आज मेरी इतनी बड़ी फ़ैन फॉलोइंग हुई है। और साथ ही साथ फ्रेंड्स अगर मैं बात करूं तो मेरा जो वो वीडियो था अवार्ड लेने के टाइम का, वो वीडियो मेरा वो कहीं ना कहीं मेरा काफ़ी बड़ी संख्या में प्रमोट हुआ और आज लगभग बोले तो तीन तीन करोड़, लगभग अगर मैं बोलूँ तो तीन करोड़ की संख्या में उस वीडियो को व्यू किया गया। बट फ्रेंड्स ये सारे कुछ आप सबके वजह से हो पाया है। अब मैं बात करती हूँ आज के हमारे इस D N Singh crops and page की, क्योंकि फ्रेंड्स अगर ये पेज नहीं होता तो मैं किसी भी लायक नहीं होती या फिर मेरे लोग किसी भी लायक नहीं होते। क्यों ऐसा क्यों मैं बोल रही हूँ फ्रेंड्स? क्योंकि अगर मैं बात करूं आज मेरे टीम में जितने भी लेवल्स निकले हैं या फिर मेरा खुद का जो लेवल इंक्रीज हुआ है वो सिर्फ और सिर्फ हमारे इस पेज के वजह से हुआ है। क्योंकि अगर ये पेज हमारे बीच नहीं होता, ये प्लेटफॉर्म हमारे बीच आईएमसी डीएन सिंह क्रॉन्गसन पेज हमारे बीच नहीं होता, ये यूनिवर्सिटी नहीं होती, तो फ्रेंड्स जो जानकारियां हैं, जो नॉलेज है, वो मुझे नहीं लगता कि हर एक इंसान तक पहुँच पाती, क्योंकि इसका बहुत बड़ा योगदान है, राइट। और आज अगर मैं बात करूँ फ्रेंड्स की जो भी अपने बिजनेस को लेकर के, अपने बिजनेस को लेकर के जो भी उदास हैं या फिर जो भी अपने बिजनेस को लेकर के उब चुके हैं, उनका सिर्फ और सिर्फ रीजन ये है फ्रेंड्स कि वो ना तो कभी खुद इस पेज पे आए और ना ही उन्होंने कभी खुद अपने लोगों को इस पेज पे आने के लिए बोला। क्लियर हो रहा है? क्योंकि फ्रेंड्स आज मैं देख रही हूँ इस पेज के वजह से बहुत सारे, आज मुझे बहुत सारे लोग मिलते हैं मुझे मीटिंग और सेमिनार में जो खुद मुझसे बोलते हैं फेस टू फेस कि मैडम आपके, आप लोगों के इस सेशन के वजह से आज मेरी टीम में ये अचीवर्स है, आज मेरी टीम में ये लेवल्स है, आज मेरे टर्नओवर ये है, मेरी इनकम ये है। तो फ्रेंड्स जब लोग हमारे इस पेज का लाभ ले रहे हैं और आपको क्या लगता है केवल आईएमसी वाले हमारा लाभ ले रहे हैं? ना, आज मैं अगर बात करूं फ्रेंड्स तो आज हमारे अदर भी हमारे जो ब्रांड है डायरेक्ट सेलिंग में जो काम कर रहे हैं, आज वो हमारे पेज को अपनी प्रेरणा मानते हैं। और आज मैं बता दूं फ्रेंड्स, ऐसे कई लीडर्स से मैं मिलती हूँ, वो खुद कहते हैं कि मैम आपके ट्रेनिंग को मैं अपनी उस जगह पे, उस ब्रांड में मैं अपनी महिलाओं को दिखाता हूँ और मैं उनको प्रेरित करता हूँ डायरेक्ट सेलिंग करने के लिए। सोचिए फ्रेंड्स, जब इस पेज का लाभ दूसरे लोग ले रहे हैं जो नेशनल लेवल पे और इंटरनेशनल लेवल पे, तो फ्रेंड्स हमको भी तो लेना चाहिए। सो फ्रेंड्स आप सबको मैं, आपको मैं रियली बता दूं, आप चाहे जितना कुछ कर लीजिए, जितना कुछ कर लीजिए, मगर फ्रेंड्स आपको मैं बता दूं कि अगर आपने केवल एक, आप 99% काम कर रहे हो, फील्ड में भी हो, कॉलिंग भी कर रहे हो, ऑफलाइन के टच में हो, एवरीथिंग कर रहे हो, मगर 1% केवल आप इस पेज पे नहीं आ रहे हो या फिर इस पेज को नहीं प्रमोट कर रहे हो, तो फ्रेंड्स आपको मैं बताना चाहूंगी, इस चीज का मैंने एहसास भी किया है, कई लोगों ने भी मुझे बताया है कि आप फ्रेंड्स अपने सफलता से वंचित रह जाओगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर फ्रेंड्स हर तरह के लोग आते हैं। हो सकता हो आपके टीम में जो भी लोग हों, किनकी कौन सी बात उनके दिल में उतर जाए आपको नहीं पता फ्रेंड्स, किस बात को वो अपना मेन कारण मान करके काम को करना शुरू कर दे आपको नहीं पता फ्रेंड्स। मगर हम क्या करते हैं, हम ना तो खुद आएंगे ना तो उनको आने देंगे, क्योंकि अपना मकसद क्या है कि हम तो डूबेंगे सनम, आपको भी संग लेकर के डूबेंगे। और ऐसे मेंटालिटी के लोग ना तो आपको कभी इस पेज पे दिखेंगे, ना तो अपने इस सेशन को प्रमोट करते हुए दिखेंगे, ना तो उनके टीम के कभी लोग दिखेंगे। क्लियर हो रही है? मगर फ्रेंड्स मेरा आप सबसे कहना है कि आप अगर चाहते हो कि आपका बिजनेस तेजी से बढ़े और आपके बिजनेस में आपके एक स्मार्ट बिजनेस बिल्ड हो, तो फ्रेंड्स जीएनसी क्राउन पेज हमारे लिए बहुत बड़ी प्रेरणा है। अब मैं बात करती हूँ, मेरा सेल्फ इंट्रोडक्शन हो गया, मेरा पेज प्रमोशन हो गया। अब मैं बात करती हूँ फ्रेंड्स कि आज का मेरा जो टॉपिक है, टॉपिक है हमारा कि काम के समय काम न करने से आराम के समय आप आराम भी नहीं कर सकते। गौर फरमाइएगा मैं क्या बोल रही हूँ, राइट? कि काम के समय काम न करने से आराम के समय हम आराम भी नहीं कर पाएंगे।
अब ये कैसे मैं आपको क्लियर करती हूँ। फ्रेंड्स, आपको मैं बताना चाहूँगी कि आज मैं देखती हूँ कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो दिखावा के लिए काम कर रहे हैं, दिखावे के लिए। ऐसे लोग इस पेज पे अभी नहीं है, मगर आपको हो सकता हो कि ऐसे लोगों से आपका सामना पड़े, इसलिए मैं बता रही हूँ कि ऐसा लक्षण आप समझ लेना। कई लोग दिखावे के लिए इस सिस्टम में बने हुए हैं और उस दिखावे का नुकसान भी उन्हीं को मिल रहा है, क्योंकि उनकी उनकी भी फिर वैल्यू केवल दिखावे के लायक रह गई है। क्लियर हो रही है मेरी बात? तो फ्रेंड्स, आज के टॉपिक को मैं क्लियर करती हूँ कि काम के समय काम ना करने से आराम के समय हम आराम भी नहीं कर सकते। तो फ्रेंड्स, आज मैं बात करती हूँ कि हमारा ये जो सिस्टम है, क्योंकि मैं देखती हूँ कि कई लोग काम के समय काम नहीं करते, इधर उधर की बातों में लगे रहते हैं, है ना? और फिर उनको देखिए कि सोते टाइम नींद भी नहीं आएगी, उनको आराम भी करते नहीं बनता। क्यों? क्योंकि ना तो उनका माइंड वर्क किया, ना तो उन्होंने मेंटली वर्क किया, ना तो उन्होंने फिजिकली वर्क किया। तो जब वर्क ही नहीं करेंगे तो कैसे उनको रेस्ट होगा? क्योंकि भाई देखिए, आराम करने के लिए थकान भी तो जरूरी है ना, और काम करेंगे तो थकान आएगी हल्की सी, और काम कर ही नहीं रहे हैं, आराम सोच रहे हैं कर लें। हाँ जी। तो फ्रेंड्स, आज मैं बात करना चाहूंगी इस टॉपिक पे और मैं क्लियर करना चाहूंगी कि आज मैं देखती हूँ कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि ईमानदारी, वफादारी, जिम्मेदारी के साथ काम करके, रेगुलर काम करके फ्रेंड्स इसी काम के एक्सपर्ट हो जाते हैं। और आपको क्या लगता है, आपको क्या लगता है कि आज, आज अगर मैं बात करूं, अभी एक क्वेश्चन आ रहा है कि टेंशन बनी रहती है कुछ लोगों को, क्यों बनी रहती है? क्योंकि वो टेंशन खुद पैदा करते हैं। जब इंसान काम करे रहेगा, डेली वर्क करे रहेगा, उसका रिजल्ट लिए रहेगा, तो उनको तो आराम की नींद आएगी ना कि आज चलो मैंने एक स्टोर खुलवा दी, आज मैंने इतनी ज्वाइनिंग कर लिया, ये हो गया वो हो गया, तो टेंशन फ्री सोएगा। मगर जिसके पास टेंशन है तो आप समझ लीजिए कि वो इंसान काम के समय पे काम नहीं कर रहा है। इसीलिए मैं बता दूं फ्रेंड्स कि स्ट्रेस अवे, आज मैं बताने वाली हूं कि आप स्ट्रेस को कैसे दूर रह सकते हैं काम के दम पे, राइट। बहुत सारे लोग स्ट्रेस अवे टैबलेट का उपयोग करते हैं, मैं मानती हूँ कि उपयोग करना चाहिए जिनको डिसीज है, बट जिनकी बनाई हुई डिसीज है कि बिना काम किए स्ट्रेस पैदा है, तो फिर उनको तो काम करके ही अपनी स्ट्रेस को दूर करना पड़ेगा, राइट। तो फ्रेंड्स, आज आपको क्या लगता है कि डायरेक्ट सेलिंग एक ऐसी इंडस्ट्री है जो कि आज कहीं ना कहीं अगर मैं बात करूं फ्रेंड्स कि आज मैंने इस चीज को एहसास किया है कि ये एक ऐसी इंडस्ट्री है कि एक आम को खास बनाती है, एक शख्स को शख्सियत बनाती है, एक नाचीज को, एक नाचीज को एक बहुत बड़ा नाम देती है। और अगर मैं बात करूं फ्रेंड्स कि आज डायरेक्ट सेलिंग की पावर की अगर मैं बात करूं ना, तो आपके खानदान में अगर कोई 40 साल पुराना पैसे वाला है तो मात्र 4 साल में आप अपने इस डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री के दम पे आप उस 40 साल पुराने वाले अमीर इंसान को इसके दम पे पीछे कर सकते हो, IMC के दम पे पीछे कर सकते हो, जैसे कि मैंने किया है। मेरे कई ट्रेनिंग में आपने ये चीज़ सुना होगा।
क्लियर हो रही है? मैं देखती हूँ बहुत सालों साल पुरानी उनकी जॉब है, मगर घर में फोर व्हीलर नहीं है, मगर मैंने मात्र चार साल में IMC से ये चीज़ हासिल कर लिया। क्लियर हो रहा है? तो फ्रेंड्स अब मैं बात करती हूँ कि आपको पता है कि हर काम में उस काम को, देखिए काम तो सभी कर रहे हैं, मगर एक्स्ट्रा जब हम करते हैं तब हम उस काम के एक्सपर्ट कहलाते हैं। आप नॉर्मली अगर काम करते आ रहे हो केवल नॉर्मल वे में, तो फ्रेंड्स आप उस काम के एक्सपर्ट नहीं हो। You are only worker, you are not expert for this work, समझ रहे? मगर आप अगर उसको नॉर्मल वे में ना करके आप उस जैसे लोग कर रहे हैं उनसे कुछ एक्स्ट्रा अगर आप करेंगे तब आप उस काम के एक्सपर्ट कहलाएँगे। और आज आपको पता है कि डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में, IMC business में या किसी भी फील्ड में कामयाब होने के लिए हमें उस फील्ड का एक्सपर्ट बनना पड़ेगा। आप जब तक उस फील्ड के एक्सपर्ट नहीं बनोगे तब तक आप जो भी चाहते हो वो आपको हासिल होने वाला नहीं है। मगर होता क्या है फ्रेंड्स, मैं देखती हूँ बहुत सारे लोग रेगुलर बेस पे काम करके, मैं देख रही हूँ उनके अंदर अपडेट हो रहा है, उनकी लीडरशिप में कहीं ना कहीं बहुत सारी आ, मतलब कि ग्रूमिंग आ रही है, है ना। मगर मैं देखती हूँ फ्रेंड्स कि उधर ही उन्हीं के साथ एक दूसरा इंसान है जो उन्हीं के समय से लगा हुआ है, मगर वो उबा हुआ है, समझ रहे, उबा हुआ है, बोर्डम है, पूरी तरीके से वो इंसान बोर्डम है। क्यों ऐसा क्यों है? क्योंकि फ्रेंड्स आपको मैं रीजन बताना चाहूंगी कि एक इंसान एक्सपर्ट हो जाता है और एक इंसान बोर्डम क्यों हो जाता है। बोर्डम का मतलब कि उबा हुआ, राइट। एक एक्सपर्ट हो गया उतने ही समय में और एक उसी उतने ही समय में बोर हो गया, तो what is the main difference, ये मैं आपको क्लियर करना चाहूंगी फ्रेंड्स कि आज सबसे पहले जो अपनों के लिए काम करते हैं, जो अपनों के लिए काम करते हैं वो एक्सपर्ट मेंटालिटी के होते हैं। जो अपनों के लिए काम करते हैं कि मैं तो बनूंगा ही बनूंगा, आपको भी साथ में बनाऊंगा, तो आप समझ जाओ कि वो उस फील्ड का एक्सपर्ट है, राइट। मगर आप देखो वहीं दूसरी ओर जो बोर्डम इंसान है वो क्या करता है खुद के लिए, मुझे इनकम हो जाए, मुझे लेवल मिल जाए, मुझे ऑफर मिल जाए, मुझे केवल अपलाइन की बात हो जाए, मुझे केवल मीटिंग अटेंड करना है, यानी कि वो मैं मैं वाला इंसान होता है कि जो कुछ किया मैंने किया। अरे बाबा आपने कैसे किया? हाँ जी, आप खुद के दम पे तो दुनिया में भी नहीं आए हो, हाँ? वो कैसे कह सकते हो कि नहीं मैंने किया, हाँ मैंने खुद को धरती पे लाया, how it is possible? ऐसा नहीं है। आज फ्रेंड्स आपको मैं बता दूं, ये मैं मैं का बिजनेस नहीं है। फ्लोरेंस जोएल मैम हमारे बीच में है, हमारी गार्जियन है मैम गुड सी। और आपको मैं बताऊं फ्रेंड्स, ये मैं मैं का बिजनेस नहीं है, क्योंकि जो मैं मैं करता है ना हलाल हो जाता है, क्योंकि मैं मैं कौन करता है, बकरी करती है, राइट। ये मैं मैं का बिजनेस नहीं है। जो इंसान मैं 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 कर रहा है कि अरे मेरे अपलाइन ने कुछ नहीं किया, सब मैंने किया, अरे मैंने ये किया, मैंने वो किया, मैंने ऐसा किया, मैंने वैसा किया, तो आप समझ लो कि वो बोर्डम इंसान है कि वो इस काम को करके खुद को बोर बना चुका है। बोरिंग इंसान है वो। उसके पास कुछ करने धरने को अब बचा नहीं है केवल मेमे के वजह, मेमे के अलावा, राइट? उनसे आपको दूरी बनानी है। अपलाइन में भी अगर आते हैं तो आप उनको स्पॉन्सर मानिए और उनसे इतना फिट दूर रहिए जितनी फिट ऊँची आप अपनी सफलता चाहते हो। क्लियर हो रहा है? तो फ्रेंड्स, ये तो मेरा पहला पॉइंट था कि एक्सपर्ट और बोर्डम का पहला पॉइंट। सेकंड में बात करती हूँ कि जो एक्सपर्ट होता है इस इंडस्ट्री का, वो विजन के साथ काम करता है फ्रेंड्स, विजन के साथ। उसे पता होता है कि कंपनी के ओनर का विजन क्या है, हमारे अपलाइन का विजन क्या है, हमारी टीम में हम क्या विजन दे रहे हैं, हमारा खुद का विजन क्या है। दूरदृष्टि, राइट? कि यानी आज हम यहाँ हैं तो कल हम अपने आप को कहाँ देखना चाहते हैं, आज से डेढ़ साल छह महीने बाद हम अपने आप को कहाँ देखना चाहते हैं, आज से एक साल बाद हम अपने आप को कहाँ देखना चाहते हैं, आज से तीन साल बाद हम अपने आप को कहाँ देखना चाहते हैं, आज से पांच साल बाद हम अपने आप को क्या दे, कहाँ देखना चाहते हैं, आज से आठ साल के बाद हम इस सिस्टम में अपने आप को कहाँ पे पहुंचाएंगे और अपने लोगों को कहाँ पे पहुंचाएंगे। It is the vision. तो एक्सपर्ट इंसान विजन के तहत काम करता है। अगर आपके पास विजन नहीं है तो नो you are boredom, यानी आप बोर हो, खुद भी बोर हो, लोगों को भी बोर करोगे। Boring, you are boring people, right? अगर मैं भी विजन के साथ नहीं करूंगी तो मैं भी बोरिंग हूं, राइट? तो फ्रेंड्स, हमें एक्सपर्ट बनना है। तो एक्सपर्ट क्या करता है? विजन के साथ काम करता है, जो मैंने अभी आपको क्लियर किया। सेकंड, एक्सपर्ट रीजन के साथ काम करता है। क्योंकि फ्रेंड्स आपको मैं बताना चाहूंगी कि जिस इंसान के पास रीजन होता है ना, रीजन कारण, वो किसी भी प्रकार की बहकावे में नहीं आता, वो किसी भी प्रकार की लालच में नहीं आता, वो किसी भी प्रकार के निगेटिविटी पे फोकस नहीं करता। वो अपना रिमोट अपने हाथ में रखता है, वो अपनी रडार अपने अपलाइन के हाथ में रखता है, वो अपना माहौल सिस्टम के हाथ में रखता है, सिस्टम में रखता है। क्यों? क्यों? क्योंकि वो रीजन के तहत काम कर रहा है, कारण के तहत काम कर रहा है, राइट? बट ये कौन हो गया? ये एक्सपर्ट इंसान हो गया कि विजन भी है और रीजन भी है। बट बोर्डम क्या है? बोर्डम के पास कोई विजन नहीं है। आज यही है, कल इससे भी नीचे चले जाएंगे, है ना? आज यहाँ है, कल कहीं और रह जाएंगे। कोई रीजन नहीं है, होएगा भी, मिल गया तो भी सही, नहीं मिला तो भी सही, है ना? ये वाली सोच होती है बोर्डम की, मिला तो भी ठीक, नहीं मिला तो भी ठीक। क्योंकि बोर्डम इंसान क्या होता है कि वो अपने वो इस सिस्टम में केवल टाइम स्पेंड करने के लिए आता है, विजन के साथ नहीं आता, रीजन के साथ नहीं आता, वो केवल टाइम स्पेंड करने के लिए आता है, केवल टाइम स्पेंड, उसका कोई और रीजन नहीं होता है, केवल टाइम स्पेंड कि चलो दो चार लोग रहेंगे, दो चार तरह की बातें होंगी, गपशप होगा, है ना, कुछ चीजें हम सीख लेंगे, केवल टाइम स्पेंड के लिए आता है, without of any reason. But friends ये कौन होता है? ये बोर्डम होता है। अगर आप में भी कुछ लोग ऐसे आपको दिख रहे हैं जो केवल without of any reason, without of any vision है, तो आप समझ लो कि वो केवल टाइम स्पेंड करने के लिए आए हैं। और इस तरह के इंसान बोर्डम इंसान है, वो आपको भी बोर करेगा, अपनी टीम को भी बोर करेगा, सिस्टम में भी, सिस्टम पे भी कहेगा अब तो हम बोर हो गए, ऊब गए, ये हो गया, वो हो गया। क्यों ऐसा क्यों होगा? क्योंकि फ्रेंड्स आपको मैं बता दूं कि वो बंदा क्योंकि अपने आप को एक्सपर्ट ना बना करके अपने हरकतों की वजह से खुद को पूरी तरीके से बोर्डम बना चुका है, राइट। इसके अलावा अब मैं बात करती हूँ सेकंड के बाद थर्ड। थर्ड ये है कि फ्रेंड्स आज जो एक्सपर्ट होता है, एक्सपर्ट का टोटल फोकस उसके काम पे होता है, राइट। यानी कि जिस प्रकार से एक घोड़ा नहीं होता जो हमारा चलता है घोड़ा सवारी लेकर के, उसके आंख में आप देखेंगे ऐसे पट्टी लगी होती है और यूं जाता है, ना दाएं देखता है ना बाएं देखता है। तो इसी प्रकार से एक्सपर्ट इंसान होता है कि जब वो वो इस सिस्टम में आता है और उसके अंदर जब ये लक्षण रहता है तभी वो एक्सपर्ट कहलाएगा, तभी वो एक्सपर्ट बनेगा। ये लक्षण है कि मेरा फोकस सिर्फ और सिर्फ मेरे आईएमसी पे है, मेरे अपलाइन पे है, मेरे टीम पे है, मेरे अच्छे साथियों पे, पे है, यानी total focus on only career, only platform, only the company. Clear हो रहा है? तो फ्रेंड्स इस प्रकार का इंसान एक्सपर्ट होता है जिसके अंदर ये है, एक एक्सपर्ट इंसान सिर्फ और सिर्फ अपने काम पर ही फोकस करता है। बट फ्रेंड्स अगर मैं बात करूं बोर्डम क्या करता है, बोर्डम जो होता है, बोर्डम कहता है, बोर्डम का फोकस जो होता है ना वो केवल पब्लिक पे होता है। अच्छा अब अपलाइन की टीम में कौन आ गया, अच्छा ये भी आ गए क्या काम करने के लिए, अच्छा अब अपलाइन में ये नया काम करने के लिए आ गया, इसको कैसे निगेटिव करके खत्म करें। यानी बोर्डम इंसान के अंदर ये होता है, उसका फोकस काम पे नहीं होता, उसका फोकस अपलाइन के बिजनेस को खराब करने पे होता है और बढ़ती हुई लाइफलाइन को रोकने पे होता है। ये भी है, पहला अपलाइन को खत्म करने पे होता है, अपलाइन के बिजनेस को समाप्त करने पे होता है, अपलाइन के बिजनेस को कम करने पे होता है। दूसरा, अगर वो अपलाइन है तो टीम के अचीवमेंट को रोकने पे उसका ध्यान होता है। तो ये बोर्डम इंसान है, ऐसे लोगों से हमें दूर रहना है। जितनी फीट ऊंची का, कामयाबी चाहिए उतनी फीट उनसे दूर रहिए, राइट। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर मैं बात करूं, क्योंकि फ्रेंड्स इस बिजनेस में सभी मेच्योर लोग हैं, अभी इस पेज पे जितने भी लोग हैं, सब कारण के तहत काम कर रहे हैं। इस पेज पे जितने भी लोग हैं, सब सीरियस हैं। इस पेज पे जो भी लोग हैं, उनके पास परिवार है। उनके पास परिवार के लोग देखते हैं कि नहीं, वाकई में आईएमसी में इंसान बन सकता है। वाकई में इंसान आईएमसी में कमाता है। वाकई में आईएमसी इंसान नहीं, शख्स नहीं, शख्सियत बनता है। तो दोस्त, आपका परिवार जब ऐसा सोच रहा है, आपका परिवार जब ऐसा देख रहा है और आप भी जब इस चीज़ को एहसास कर रहे हो तो फ्रेंड्स, हमें ऐसे लोगों से दूर रहना है। हमें अपने आप को ऐसे लोगों से दूर रखना है, बचा के रखना है, क्योंकि हम नहीं चाहते कि जो गलती हमने करके अपना साल भर खराब किया, वो गलती आप भी करके अपना साल भर खराब करो। या तो आप गलती करके साल भर अपना वेस्ट कर दो, या तो मेरी उस गलती के दर्द को समझ करके अपने उस एक साल को बचा लो। क्लियर हो रही है मेरी बात? तो फ्रेंड्स, आज जो बोर्डम इंसान होता है ना, उबा हुआ, वो सिर्फ़ पब्लिक पे ध्यान देता है है ना? और साथ ही साथ फ्रेंड्स, वो हर हर समय, क्योंकि देखिए फ्रेंड्स, आपको मैं बताना चाहूँगी, हर एक चीज़ का दो पहलू होता है, हर एक चीज़ का दो पहलू होता है। अब ये आपके नजरिए के ऊपर डिपेंड करता है कि आप पॉजिटिव पहलू को देख रहे हो कि आप निगेटिव पहलू को देख रहे हो। It's depend on you, right? तो फ्रेंड्स, मगर बोर्डम क्या इंसान होता है? बोर्डम इंसान का फोकस सिर्फ़ और सिर्फ़ टोटल अच्छाई में से सिर्फ़ वो एक बुराई निकालने के लिए होता है। क्लियर हो रही है? उसका फोकस सिर्फ़ और सिर्फ़ बुराई ढूँढने पे होता है, सिर्फ़ और सिर्फ़ बुराई ढूँढने पे, राइट? अब मैं बात करती हूँ फ्रेंड्स कि एक्सपर्ट इंसान और क्या होता है और बोर्डम इंसान कैसा होता है। अब मैं क्लियर करती हूँ कि एक्सपर्ट इंसान जो होता है वो अपने लोगों के अचीवमेंट से प्यार करता है, मोहब्बत करता है। अगर आपके अपलाइन में वो बंदा है, मतलब एक्सपर्ट इंसान अपने अपलाइन के अचीवमेंट से प्यार करता है, अपने अपलाइन की इनकम से प्यार करता है, अपने अपलाइन के लेवल से प्यार करता है, अपने अपलाइन की गाड़ी से प्यार करता है, अपने अपलाइन के घर से प्यार करता है, है ना? अपने अपलाइन के हर उस सफलता से प्यार करता है जिसको वो पाना चाहता है। तो that's called expert people. But boredom क्या होता है? बोर्डम इंसान टोटल फुल जेलेसी से भरपूर होता है, भरा हुआ होता है, जेलसी से लेस होता है, उसके अंदर जलन होती है। उसे अपने, और बता दो फ्रेंड्स कि जो एक्सपर्ट इंसान होता है ना, वो अपनी लाइफ लाइन को भी अपने तक खींच के लाना, ऊपर पहुंचाना चाहता है। बट बोर्डम इंसान क्या करता है कि वो जेलस से भरा होता है। पहले सिस्टम से जेलस करता है, अपने अपलाइन से जेलस करता है, अपलाइन के अचीवमेंट से जेलस करता है, अपलाइन की सक्सेस से जेलस करता है। लाइफ लाइन भी अगर बढ़ रही है, कुछ लोग तो ऐसे हैं, ईश्वर उनका भला करे, कि लाइफ लाइन में अगर उनसे काबिल लोग आ गए या फिर उनसे अच्छा काम करने वाले लोग आ गए तो वो जल जाते हैं। उनके अंदर जेलसी उत्पन्न हो जाती है कि ये कैसे आ गया मेरे बिज़नेस में। और फ्रेंड्स, आपको मैं एक चीज क्लियर करना चाहूँगी कि अगर हमारे अंदर जलन है होता नहीं है कि जिस चीज़ से हम नफरत करते हैं, ईश्वर हमें उस चीज़ से दूर कर देता है। और आज मैं इस सेशन के माध्यम से मैं ईश्वर से प्रार्थना करती हूँ कि मैं या फिर जो भी इंसान किसी के अचीवमेंट से, किसी की सफलता से, किसी के सक्सेस से अगर नफरत करता है, जलन करता है तो ईश्वर उसको उस चीज़ से वंचित कर दो। उस चीज़ से उसको दूर कर दो। क्यों? क्योंकि फ्रेंड्स आपको मैं बता दूँ, क्योंकि या तो आपके अंदर अच्छाई हो सकती है, या तो आपके अंदर बुराई ही हो सकती है, दोनों एक साथ नहीं हो सकता। दोनों एक साथ मत रखो। समझ में आ रही है? या तो अच्छाई रखो या तो बुराई रखो, क्योंकि दो चीज़ एक साथ हो ही नहीं सकती है ना। राइट? तो फ्रेंड्स मैं ईश्वर से कह रही हूँ कि अगर मैं खुद भी किसी के उससे जलन करूँ तो मुझे उस चीज़ से दूर कर दे। मगर आज मैं अपने अपलाइन के घर को देख करके खुश होती हूँ। आज अगर मैं बात करूँ फ्रेंड्स, आज मैं सेशन के माध्यम से बताती हूँ, अभी रिसेंटली सर का पारस ग्रीन में घर बन रहा है और एक दिन का वाक्य है फ्रेंड्स कि मैं गई थी वहाँ पर देखने के लिए कि कैसे क्या है सब कुछ के लिए, और मैंने वहाँ पे देखा कि लेबर लगे हुए थे और वो लकड़ी का काम हो रहा था, और मैंने देखा कि रूम में बहुत ज़्यादा मतलब उन लोगों ने गर्दा वगैरह करा हुआ था, कूड़ा किया हुआ था। मेरे से रहा नहीं गया फ्रेंड्स, मैं यहाँ से ऑफिस से गई थी वहाँ पे देखने के लिए, मैंने झाड़ू उठाया और मैंने पूरे कमरे में, पूरे हॉल वगैरह में सब में मैंने झाड़ू लगा के रख दिया। उसके जस्ट बाद डीएन सर अगर लाइव पे है तो खुद सुनेंगे, जस्ट बाद सर खुद अपनी जुबान से कहते हैं कि हीबा जी आपके पास भी एक दिन ये घर जरूर आएगा। मैंने कहा क्यों सर ऐसा क्यों कह रहे हैं आप? कहे क्योंकि आपने आज इस घर की सेवा किया, आज आपने इस घर से मोहब्बत किया। समझ रहे हैं फ्रेंड्स, हमें जो चाहिए, हमें जो पाना है, हम चाहते हैं कि जो चीज़ हमारे झोली में हो हमें उससे मोहब्बत करना पड़ेगा। क्योंकि फ्रेंड्स आईएमसी नफरत का बिजनेस नहीं है। क्योंकि फ्रेंड्स आपको मैं बता दूँ, आईएमसी टोटल मोहब्बत का बिजनेस है, टोटल रिलेशन का बिजनेस है, टोटल एकता का बिजनेस है, टोटल साथ का बिजनेस है। क्लियर हो रही है? मगर फ्रेंड्स अगर हम इस प्रकार की कुछ गलतियां करते हैं तो फ्रेंड्स उसको हमें को हमें आपको ही झेलना पड़ेगा। क्लियर हो रही है? तो फ्रेंड्स बोर्डम इंसान क्या करता है कि अपलाइन के हर एक चीज से नफरत करता है। अपलाइन तो दूर की बात है, लाइफ लाइन तो दूर की बात है, वो क्रॉस लाइन के भी अचीवमेंट से चिढ़ता है, वो क्रॉस लाइन के भी अचीवमेंट से जलस होता है, वो आईएमसी के भी बहुत सारे अचीवर से जलता है। क्यों? क्योंकि वो बोर्डम है, उबा हुआ है, क्योंकि उसने काम ही ऐसा कर दिया है कि वो उब चुका है, अपनी हरकतों से वो उबा हुआ महसूस कर रहा है, राइट? क्योंकि काम करने वाला इंसान कभी ऐसा नहीं होता है, राइट? इसके अलावा फ्रेंड्स अगर मैं बात करूं कि एक एक्सपर्ट इंसान हमेशा प्रोडक्टिव वर्क करता है। प्रोडक्टिव वर्क का मतलब कि जिस काम को वो कर रहा है उस काम की उसे कीमत मिलती है, यानी उसका आउटपुट मिलता है। इनपुट कर रहा है, आउटपुट मिल रहा है, उसको बोलते हैं प्रोडक्टिव वर्क, कि आपके उस काम को किए जाने से उसका लाभ आपको मिले, उसका रिजल्ट आपको मिले, इट्स प्रोडक्टिव वर्क। बट ये तो एक्सपर्ट का लक्षण हो गया कि जो प्रोडक्टिव वर्क करता है कि नहीं, आज अगर हमने दिन भर पांच घंटे काम किया तो उस पांच घंटे में हमने निकाला क्या क्या, अपने सक्सेस, अपनी सफलता की कितनी के, के और कितने कदम हम बढ़े, राइट, इट्स प्रोडक्टिव वर्क। अब बोर्डम इंसान क्या होता है, वो हमेशा अनप्रोडक्टिव वर्क करता है। अनप्रोडक्टिव वर्क का मतलब कि काम तो करेगा मगर जिससे कुछ मिलने मिलाने वाला नहीं है, अनप्रोडक्टिव वर्क करेगा, समय भी देगा मगर अनप्रोडक्टिव वर्क में उसको पूरा गंवा देगा। अनप्रोडक्टिव वर्क का मतलब कि कर तो रहा है मगर मिलने वाला कुछ नहीं है, क्योंकि सुधर करके नहीं कर रहा है, सिस्टमेटिक नहीं कर रहा है, है ना, सिस्टम के खिलाफ कर रहा है, सिस्टम के बाहर होके कर रहा है, तो वो अनप्रोडक्टिव वर्क हो गया, यानी आपके उस काम को करने से फिर आपको कुछ मिलने वाला नहीं है। और बोर्डम इंसान अपने हरकतों की वजह से हमेशा अनप्रोडक्टिव वर्क को ही करता है, क्योंकि अपलाइन की तो सुनेगा नहीं, क्योंकि अपलाइन की सुन लेगा तो कहीं अपलाइन सीपी ना बन जाए, अपलाइन की सुन लेगा कहीं अपलाइन एम्बेसडर ना बन जाए, अपलाइन की सुन लेगा कहीं संध्या जी चेयरमैन ना बन जाए। समझ में आ रही है मेरी बात? तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको मैं बता दूं कुल मिलाकर के टोटल कि बोर्डम इंसान, बोर्डम इंसान जो होता है ना, वो सिर्फ और सिर्फ खुद को खत्म करने के लिए बना होता है। जबकि सिस्टम में पावर है, अपलाइन में पावर है, बिजनेस प्लान में पावर है, प्रोफाइल में पावर है, प्रोडक्ट में पावर है, सब में पावर है, मगर अपने हरकत के वजह से वो बोर्डम इंसान खुद का, खुद को उन सारे पावर का लाभ नहीं ले पाता। क्लियर हो रही है? और वो सिर्फ और सिर्फ जेलेसी में अपने आप को खत्म कर लेता है। और बोर्डम इंसान के अंदर जो सबसे गलत और सबसे बेकार जो लक्षण होता है, वो कई बारी काम इसलिए भी नहीं करता कि कहीं मेरे करने किए गए काम से कंपनी का टर्नओवर ना बढ़ जाए, मेरे किए गए काम से मेरे अपलाइन का टर्नओवर लेवल ना बढ़ जाए, मेरे किए गए काम से मेरे किए गए काम से अदर लोगों का काम ना बढ़ जाए। फ्रेंड्स, वो दूसरे के चक्कर में पूरे जीवन अपने खुद के अचीवमेंट को रोक के रखता है, अपने खुद को हर एक सुख सुविधा से रोक के रखता है बोर्डम इंसान। बट फ्रेंड्स, मैंने क्या बोला कि जब आप ऐसे होगे, है ना, मैं बोर्डम इंसान का एक चीज़ और मैं क्लियर करना चाहूँगी कि अभी आ, मैं एक्सपर्ट इंसान के लिए मैं बताना चाहूँगी कि एक्सपर्ट पर्सन क्या होता है कि वो डेली वर्क करता है, डेली वर्क करता है, मगर जो बोर्डम होता है वो समटाइम काम करता है, समटाइम कभी कभी उसका काम उसके मूड के ऊपर डिपेंड होता है, उसका काम का रिमोट किसी और के हाथ में होता है, राइट। ये बोर्डम इंसान होता है। एक्सपर्ट क्या है कि भैया वो डेली वर्क कर रहा है ईमानदारी के साथ, क्यों? क्योंकि वो विजन और रीजन के साथ आया है। मगर बोर्डम, बोर्डम क्या है कि वो सिर्फ और सिर्फ कभी कभी जब उसका मन किया, उसका मूड के ऊपर हुआ तो काम कर लिया, मूड नहीं किया तो काम नहीं किया। और रिमोट भी खुद का खुद के हाथ में नहीं है, कोई और उसका रिमोट चला रहा है, जैसा नचाना चाह रहा है वो नचा रहा है, राइट? मगर फ्रेंड्स आप देखो कि आप क्या बनना चाहोगे, आप एक्सपर्ट बनना चाहोगे कि आप उबा हुआ बनना चाहोगे, बोर्डम बनना चाहोगे? हाँ जी, अगर हम ये हरकतें करेंगे जो मैंने अभी बताया बोर्डम वाली, हाँ, क्या हम एक्सपर्ट बन पाएँगे? क्या हम IMC में कामयाब हो पाएँगे? तो फ्रेंड्स आप कमेंट्स में लिखिए आप क्या बनना चाहोगे, आप एक्सपर्ट बनना चाहोगे इस काम का कि आप उबा हुआ बोर्डम बनना चाहोगे? हम्म? और आज जिनको फील हो रहा है कि नहीं मैं बोर्डम हूं या बोर हूं, बोरिंग हूं, तो नो डाउट फ्रेंड्स ये काम आपने किए होंगे जो मैंने आपको बताया है, जो लक्षण है बोर्डम वाले, वो हरकतें कहीं ना कहीं होंगी अपने में। क्लियर हो रही है मेरी बात? तो फ्रेंड्स हमें आपको मैं कहना चाहूंगी कि एक्सपर्ट ऑफ बोर्डम में सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ और क्लियर करना चाहूंगी कि मैंने आपको अपना पॉइंट बताया कि आप काम करने, काम, काम के समय काम करने से काम होता है। देखिए काम के समय काम करने, काम के समय काम ना करने से आराम के समय आराम भी नहीं होता है, राइट? यानी काम के समय काम करने से आराम के समय आराम भी नहीं होता है। बोर्डम इंसान पता है आपको आराम नहीं कर पाता, क्यों? क्योंकि वो काम के समय काम नहीं करता, वो अपने आप को एक्सपर्ट बनाने के लिए, एक्सपर्ट बनाने के लिए अपने आप को तैयार नहीं करता, अपने अंदर एक्सपर्ट बनने की सोच बिल्ड नहीं करता। क्लियर हो रही है मेरी बात? तो फ्रेंड्स हम आपको मिल करके सिर्फ और सिर्फ एक्सपर्ट बनना है। क्यों? क्योंकि धरती पे हर काम में बड़ी कामयाबी तब मिलती है जब हम उस काम के एक्सपर्ट होते हैं। और अभी तक कुछ लोग अगर बोर्डम टाइप थे या जिनके अंदर हल्का सा भी लक्षण बोर्डम टाइप था, तो फ्रेंड्स हमें अपने अपने अंदर उस बोर्डम वाले लक्षण को हटा करके हमें एक्सपर्ट वाला लक्षण अपने अंदर पैदा करना है, ताकि हम भी सीना चौड़ा करके बता सके कि नहीं, हमने भी IMC में आज से कुछ समय पहले काम शुरू किया और आज मेरे पास भी बहुत सारी सुख सुविधाएं हैं, आज मेरे साथ भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो एक अच्छी सफलता पे हैं, आज मेरा परिवार भी एक सुख की ज़िंदगी जी रहा है, आज मेरा परिवार भी एक चैन की ज़िंदगी जी रहा है, आज मेरा परिवार भी मेरे साथ इस सिस्टम में है। कई बार पता है फ्रेंड्स परिवार आपका साथ क्यों नहीं देता? क्योंकि देख रहा है कि तीन साल से आप बोर्डम पड़े पड़े हुए हैं, यानी फोकस तो काम पे है नहीं, एक्सपर्ट बनने के, के तो सोच आया नहीं, बोर्डम वाला सोच अपने अंदर है। इसी वजह से कई बार परिवार भी साथ नहीं देता, क्योंकि जब आप अपना अचीवमेंट, अपना रिजल्ट अपने परिवार को नहीं दिखाओगे, और नहीं भी देना चाहिए ऐसे लोगों का साथ जो रिजल्ट ना दिखाए। अगर हम रिजल्ट नहीं दिखा रहे हैं तो आप उम्मीद मत रखो कि आपका परिवार आपको इस काम में सहायता करेगा, आपकी हेल्प करेगा, आपको सपोर्ट करेगा। क्यों करेगा भाई? आप रिजल्ट ही नहीं दिखा रहे हो कि आपको मिल क्या रहा है, आपने निकाला क्या। क्योंकि काम करने के टाइम तो आप कैलकुलेशन करने लगते हो उल्टा सीधा, जिस जगह काम करना होता है, जब आपको अपने अचीवमेंट के लिए, अपने इनकम के लिए, अपने टर्नओवर के लिए काम करना होता है तो आप तो गलत चीज़ों में अपना दिमाग लगा देते हो, गलत चीज़ों पे, गलत जगह पे अपना समय लगा देते हो। और फिर उम्मीद रखते हो कि फ्रेंड्स काम अपना बिज़नेस में हमारा परिवार सपोर्ट करे। How it's possible नहीं करना चाहिए ऐसे परिवार को सपोर्ट जिनके लोग, जिनके एसोसिएट अपने किए गए काम का रिज़ल्ट अपने घर में ना दिखाएँ। नहीं करना चाहिए उनके परिवार को सपोर्ट। और फ्रेंड्स, एक बात और मैं कहना चाहूँगी, हर परिवार सपोर्ट करता है, मगर हम अपनी हरकत की वजह से वो सपोर्ट से वंचित हो जाते हैं। समझ रहे हैं आप? क्योंकि हम क्या करते हैं कि बोर्डम बन जाते हैं, उबा हुआ बन जाते हैं, केयरलेस हो जाते हैं, जिसके वजह से हमारा फोकस काम पे नहीं होता, हमारा फोकस रिज़ल्ट पे नहीं होता। और फिर जब हमारे पास रिज़ल्ट नहीं होता है तो हम खुद को तो कहीं ना कहीं निगेटिव करते ही करते हैं और साथ में अपने उस परिवार के सपनों को भी, अपने उस परिवार की भी इच्छाओं को हम गम, दफन कर देते हैं, कत्ल कर देते हैं। क्लियर हो रही है? तो फ्रेंड्स, मेरा आप सबसे हम्बल एक रिक्वेस्ट है कि आप सब बिज़नेस में अगर हैं, मैंने क्या बोला कि एक साथ दो चीज़ नहीं हो सकता, या तो पूरी तरीके से बिज़नेस में आ जाइए या तो पूरी तरीके से बिज़नेस से दूर हो जाइए, क्योंकि दोनों चीज़ लेकर के फ्रेंड्स आप खुद तीन चार साल से जूझ रहे होंगे कुछ लोग, सबकी बात मैं नहीं कर रही हूँ, क्योंकि आज अगर मैं बात करूँ तो IMC में सक्सेस का रेशियो ज़्यादा है, राइट? कुछ बीस परसेंट लोग ऐसे होते हैं जिनके लिए मुझे इस प्रकार की बातें करनी पड़ रही है फ्रेंड्स, क्योंकि मैं अगर इस प्रकार की बातें नहीं करूँगी फ्रेंड्स तो वो बीस परसेंट को मैं अपने अस्सी परसेंट में कैसे लाऊँगी? क्योंकि मेरी एक इच्छा है, मेरी एक मुराद है कि उस बीस परसेंट को भी मैं अपने संगत में लाऊं, हम अपनी संगत में लाएँ। और फ्रेंड्स आपको मैं बता दूँ कि आपका टीचर ही आपको डांटता है, आपका शुभ चिंतक ही आपको सुधारने के लिए डांटता है, आपका शुभ चिंतक ही आपकी क्लास लगाता है, आपका शुभ चिंतक ही, शुभ चिंतक ही आपको सही राह दिखाता है। वरना आपका जो शुभ चिंतक नहीं है उसको क्या मतलब आपको गाइड करने का, उसको क्या मतलब आपको अलर्ट करने का, उसको क्या मतलब आपको हर एक चीज से आगाह कराने का। हाँ जी, मगर जो आपको डांटता है, जो आपको समझाता है, जो आपकी केयर करता है, वो आपका मतलब जो आपको इस सिस्टम में बढ़ता हुआ देखना चाहता है, वो आपका शुभ चिंतक आपको डांटेगा भी, आपको प्यार भी करेगा, आपको समझाएगा भी, आपको हर कुछ। आज डीएन सर, मैंने क्या बोला कि डीएन सर के टीम में आज जितने भी लीडर हैं, आज सिर्फ और सिर्फ उनकी डांट के दम पे अचीवर है। क्योंकि अगर आज मैं देखती हूँ कि बहुत जगहों पे अपलाइन प्यार तो बहुत करता है, मगर केवल प्यार ही सब कुछ नहीं होता। अपलाइन डांटता कितना है मायने ये रखता है, क्योंकि उनकी डांट हमें कामयाबी दिलाती है। क्लियर हो रही है? विजय सक्सेना जी लिख रहे हैं मेरी super upline Heba ma'am, thank you so much. मैंने सोचा कहीं ये तो ना लिख, लिखने जा रहे हैं कि हीबा मैम डांटती बहुत है। खैर मैं डांटती वाटती नहीं हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि मैं आप सबसे उम्र में बहुत कम हूँ और मैं अपनी उम्र के हिसाब से काम करती हूँ। भले मेरे पास लेवल है आपसे बड़ा, बट मैं हमेशा मेरे जो शब्द होते हैं, मेरे जो एटीट्यूड होता है, मेरी जो वाणी होती है, मेरे संस्कार, मेरा जो घर से मुझे मेरे पेरेंट्स के द्वारा जो मुझे संस्कार मिला है, मैं उसके तहत काम करती हूँ, राइट। और मैं आज इस सेशन के माध्यम से अगर मेरी वाणी से किसी को भी कुछ ठेस पहुँची हो तो मैं, या फिर आज से लेकर के जब से आप मुझे जान रहे हैं तब से अब तक में मेरी किसी भी वर्ड से या मेरी किसी भी एक्टिविटी से अगर आपको कुछ भी ठेस पहुँची हो, कोई भी हो, चाहे वो मेरी टीम का हो या फिर ना हो, चाहे क्रॉस लेग का हो, चाहे वो किसी भी इंडस्ट्री का हो, अगर किसी भी एक वर्ड वर्ड से अगर आपको ठेस पहुँची हो तो मैं आप सबके लिए मैं सॉरी कहना चाहूँगी। बट मेरी पूरी उम्मीद होती है फ्रेंड्स कि मैं हमेशा अच्छे शब्दों का उपयोग करूँ, हमेशा अच्छी बातों का उपयोग करूँ और हमेशा आप सबके साथ अच्छे से पेश आऊँ, राइट। और हमेशा कुछ ऐसा आप लोगों को सिखाऊं ताकि ताकि मैं अपने से ऊपर आपको लेकर के जाऊँ। और मेरे भाई यहाँ पर कमेंट कर रहे हैं कि मेरी वाइफ सबसे बड़ी शुभचिंतक है, दिन भर बिजनेस के लिए डांटती है, इसीलिए मैंने आप ही के लिए बोला है ये चीज़। <laughs> कह रहा ऐसा नहीं है बिल्कुल भी। तो फ्रेंड्स आप सबको मैंने क्लियर किया कि हम एक्सपर्ट कैसे बन सकते हैं और अपनी ही हरकतों से हम बोर्डम कैसे बन सकते हैं। बट फ्रेंड्स अब मैं बात करती हूँ, क्योंकि हमारे पास बोले तो कम से कम मेरे पास दस मिनट हैं, राइट। और इस दस मिनट में फ्रेंड्स मैं आपको क्लियर करना चाहूँगी डेली वर्क, राइट। क्योंकि फ्रेंड्स एक्सपर्ट बनने के लिए विजन और रीजन के साथ काम करना है, ये तो पता है। अब मैं बात करती हूँ एवरी डे। एवरी डे मेरा एक बहुत ही सॉलिड टॉपिक है। एवरी डे में फ्रेंड्स मैं आपको क्लियर करना चाहूँगी कि एवरी डे में हमें पर डे, क्योंकि एक्सपर्ट अगर हम हैं तो हमें अपने काम का रिजल्ट लेने के लिए जो करना है वो फॉर्मूला मैं आपको देने वाली हूँ कि आपका रिजल्ट कैसे निकले। काम तो कर रहे हैं मगर रिजल्ट है ना, यानी गड्ढा तो खोद रहे हैं, पानी कैसे निकले, तो पानी कैसे आएगा बाहर, गड्ढा तो खुदा हुआ है मगर पानी कैसे बाहर आएगा, मैं उस फॉर्मूले को बताने वाली हूँ फ्रेंड्स, जिसका पॉइंट है, जिसका मेन पॉइंट है एवरी डे। एवरी डे फ्रेंड्स अगर हम IMC business में विजन और रीजन के साथ आए हैं तो पर डे हमें कम से कम एक स्टोर खुलवाने की जिम्मेदारी लेना है। एवरी डे एक स्टोर तो खुलवाना ही खुलवाना है। आंख मींच करके सुबह आप उठिए और आपका टारगेट होना चाहिए कि आज के हमारे जो भी काम हमें करना है उसमें पहला काम हमें स्टोर खुलवाना है किसी ना किसी का, राइट। सेकंड अगर मैं बात करूं, सेकंड आज हमें कम से कम, चाहे अगर मैं बात करूं टेन परसेंट से लेकर के पैंतीस तीस परसेंट के लोग या फिर सिल्वर एंड अबव, तो कम से कम फ्रेंड्स हमें कम से कम एवरी डे टारगेट रखना है कि तीन ज्वाइनिंग सॉलिड तो हम लगाएं जिनकी परचेजिंग के साथ। यानी आप सुबह उठे और आज करना क्या है, तो आपके माइंड में माइंडसेट होना चाहिए कि आज हमें एक स्टोर के साथ तीन नई ज्वाइनिंग लगानी है, तीन नए लोगों की जिम्मेदारी लेनी है जिनको मुझे इस बिजनेस में बढ़ाना है, राइट। थर्ड, आपको क्या करना है कि हमें आज के दिन अपना जो पर्सनल बिजनेस वॉल्यूम है, कम से कम हमें अपनी सेल्फ बिजनेस वॉल्यूम सौ तो करनी ही करनी है। सौ वॉल्यूम, सौ वॉल्यूम भी बहुत है एवरी डे के हिसाब से, क्योंकि कई लोग हजार वॉल्यूम भी नहीं कर पाते मंथ में, मगर अगर हम एवरी डे के हिसाब से सौ वॉल्यूम करते हैं तो दस दिन में एक हजार वॉल्यूम होगी, बीस दिन में दो हजार वॉल्यूम होगी और तीस दिन में तीन हजार वॉल्यूम होगी, राइट। तो हमें जैसे आज हम उठे हैं, एवरी डे में हमारे माइंड में होना चाहिए कि आज हमें सौ वॉल्यूम का सेल्फ का रिटेलिंग तो करना ही करना है। चौथा, चौथा, आज हमें एक होम मीटिंग करनी ही करनी है, केवल एक होम मीटिंग। आप माइंड में रखिए कि आज मुझे एक होम मीटिंग करनी ही करनी है, एवरी डे में ये आता है, राइट। इसके अलावा आज मैं और मेरी टीम के द्वारा मुझे भी दो एरिया में कैनोपी लगानी है और मेरे टीम के जो कोर लीडर है उनको किस किस एरिया में कैनोपी लगवानी है, यानी कि कैनोपी वर्क भी आपको एवरी डे में रखना ही रखना है, राइट। और कैनोपी के माध्यम से तो फ्रेंड्स आपका पर्सनल वैल्यूम और अच्छा हो सकता है, राइट। बट फ्रेंड्स देखिए, बताने वाला तो हर एक चीज बताता है, मगर जब आप उसको अपनाओगे, भाई डॉक्टर तो बता दिया कि भैया ये ये दवा जाके ले आओ, इसको खाओगे तो स्वस्थ हो जाओगे, बुखार ठीक हो जाएगा। मगर आपको बुखार भी है, डॉक्टर दवा भी बता दिया, मगर दवा आप खा ही नहीं रहे हो तो बुखार नहीं उतरने वाला। तो यहाँ पे जितनी भी ट्रेनिंग होती है पर डे आपको कुछ ना कुछ बिजनेस में बढ़ोतरी के लिए, बिजनेस में अपनी सफलता की ओर बढ़ने के लिए, अपनी सफलता की ओर बेहतरीन कदम रखने के लिए कुछ ना कुछ सिखाया जाता है, बताया जाता है। मगर जब हम नहीं करेंगे तो अपने जीवन का जो बुखार, अपने पूरे जीवन का जो बुखार चढ़ा हुआ है वो फिर कभी उतरने वाला नहीं है, जो कि आपके परिवार पे भी चढ़ा है, आपके ऊपर खुद भी चढ़ा हुआ है, राइट। ससुराल में भी चढ़ा हुआ है, मायके में भी चढ़ा हुआ है। तो ऐसे बुखार को हटाने के लिए सिर्फ और सिर्फ एक मेडिसिन है जो है IMC business, और सिर्फ और सिर्फ एक डॉक्टर है जो कि है आपका अपलाइन, राइट। तो फ्रेंड्स एवरी डे में हमारा कैनोपी वर्क के अलावा फ्रेंड्स हमें और भी हमारी कम से कम 40 कॉलिंग होनी चाहिए। अगर आज हम सुबह उठ रहे हैं तो हमें मालूम होना चाहिए, कल से हमें पता होना चाहिए कि आज के दिन हम क्या करने वाले हैं। और एवरी डे में हमारी 40 कॉलिंग भी पर डे होनी चाहिए। जो जुड़े हुए लोग हैं उनसे भी, जिनको जोड़ना चाहते हैं उनको भी, जो यूजर है उनको भी, शेयरर को भी, लीडर को भी, जिनके यहाँ होम मीटिंग रखनी है, जिनके साथ कैनोपी लगानी है, हर एक इंसान के साथ कुल मिलाकर के टोटल कम से कम 40 से कम कॉल नहीं होनी चाहिए, 40 के ऊपर एज योर विश, राइट। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर मैं बात करूं, जैसे कि आप सबको पता है कि हमारा पर डे एक बजे का सेशन होता है और कल के दिन हमारे एक बहुत ही डायनेमिक पर्सनालिटी हमारे इस जिंदगी एक बजे प्रोग्राम में आने वाले हैं, जो कि कंपनी के बहुत ही ज़बरदस्त ट्रेनर हैं और IMC के एक बहुत ही, अगर मैं बात करूं तो IMC के एक बहुत ही विशेष ट्रेनर हैं। और आज उनकी ट्रेनिंग की अगर मैं बात करूं फ्रेंड्स, तो आज उनकी ट्रेनिंग से बहुत सारे लोगों ने आ, अपने लेवल को इंक्रीज किया है, बहुत सारे लोगों ने काम को सरलता से करने का फॉर्मूला सीखा है। और कल ठीक एक बजे हमारे इस पेज पे उनसे आप सभी रूबरू होने वाले हैं। वो कोई और नहीं फ्रेंड्स, हमारे IMC के mister Gopal ji, area manager of Mumbai Maharashtra, right. और पूरे महाराष्ट्र को वो देखते हैं और कल इस पेज पे उनका आगमन होने वाला है। तो कल हम सभी अपनी पेन और डायरी के साथ रेडी होंगे और उनके दिलचस्प टॉपिक जो होगा उस टॉपिक के तहत हम अपनी सफलता की ओर एक मजबूत कदम और बढ़ाएंगे। और साथ ही साथ फ्रेंड्स अब मैं बात करती हूँ हमारा आज का जो सबसे मेन पॉइंट आप समझ लो, मेन टॉपिक आप समझ लो, मेन फॉर्मूला आप समझ लो, जो आपको समझना हो समझ लो। तो फ्रेंड्स आपको मैं क्लियर करना चाहूंगी कि हमारा महासंग्राम जो कि बहुत ही जबरदस्त तरीके से स्टार्ट हो चुका है, यानी 15, 16 और 17, 15 जून, 16 जून, 17 जून, ये तीन दिन हमारा, ये तीन दिन हमारा महासंग्राम का दिन है। और जैसे कि जिन लोगों ने कल महासंग्राम को अटेंड किया था, रात के आठ बजे से एवरीडे हमारा ये महासंग्राम सेशन जूम के माध्यम से होता है। जूम के माध्यम से एवरीडे यानी कि पंद्रह से लेकर के पंद्रह तारीख से लेकर के सत्रह तारीख तक रात के आठ बजे जूम के द्वारा हमें ये महासंग्राम का लाभ मिलेगा। जिसमें कि अगर फ्रेंड्स मैं बात करूँ तो सबसे पहले मैं कोटि कोटि धन्यवाद कहना चाहूँगी डॉक्टर डीएन सिंह सर का, जिन्होंने सर ने यहाँ पे हमारे भेज भी दिया है लिंक, जिन्होंने आज हम आपको उस लायक समझा कि नहीं, मेरी टीम भी मेरे साथ क्राउन प्रेसिडेंट बने और उस क्राउन प्रेसिडेंट के फॉर्मूले के लिए, उस क्राउन प्रेसिडेंट के रूट के लिए, रोड के लिए उन्होंने हमारे आपके लिए महासंग्राम सेशन ला दिया है। आईएमसी के इतिहास में अब तक का सबसे ज़बरदस्त वर्चुअल वर्कशॉप तीन दिन का है, जो कि महासंग्राम के नाम का है। और आपको मैं बताऊँ फ्रेंड्स कि जिन्होंने कल के सेशन को अटेंड किया होगा, वो खुद जान सकते हैं कि उनका विजन खुद, उनके सिग्नल खुद ग्रीन हो गया होगा कि नहीं, अब तो हम सी, हम सीपी बन सकते हैं और अपने लोगों को भी बिज़नेस में आसानी से ला सकते हैं, क्योंकि उस बिज़नेस में फ्रेंड्स टोटल एजुकेशन से लेस होता है वो सेशन और उसमें हमारे जो पहले स्पीकर गेस्ट हैं, हम सबके गुरुओं के गुरु, महागुरु डॉक्टर डीएन सिंह सर होते हैं, जिनके द्वारा फ्रेंड्स हम सबको बहुत सारी टिप्स मिलती हैं। और साथ ही साथ हमारे कंपनी के मेन ट्रेनर, और आज अगर मैं बात करूँ तो बहुत ही यूनिक पर्सनालिटी, बहुत ही यूनिक ट्रेनर, आज उनके ट्रेनिंग से बहुत सारे लोगों ने अपने लेवल को इंक्रीज किया है। और आज अगर मैं बात करूँ फ्रेंड्स कि जब से वो आईएमसी में आए हैं, तब से आईएमसी की ग्रोथ में भी काफ़ी काफ़ी बड़ी ग्रोथ हुई है और आज हम सब में भी बहुत तेज़ी से लेवल बढ़ा है और आज उनसे हम सबको कहीं ना कहीं मिलने का मौका मिलता है। तो फ्रेंड्स आपको मैं कहना चाहूँगी कि तीन दिन का हमारा जो महासंग्राम है, आज हमारा दूसरा दिन है। मिस्टर संदीप वाही सर, जो कि कंपनी के मेन ट्रेनर हैं, कंपनी के सीनियर ट्रेनर हैं, उनके द्वारा फ्रेंड्स हमें ये महासंग्राम का सेशन अटेंड करने को मिल रहा है। तो फ्रेंड्स मेरा आप सबसे कहना है कि कल हमें लिंक कम समय पे नहीं मिल पाया था, जिसके वजह से हम लिंक समय पे नहीं प्रमोट कर पाए। बट आज मैं आप सबको कहने वाली हूँ कि आज पूरा दिन हमारा जो है, हमारा महासंग्राम के सेशन के प्रमोशन में जाना चाहिए। क्योंकि फ्रेंड्स आपको मैं बता दूँ कि आपके लेवल से जितने ज़्यादा लोग उस सेशन में होंगे, यानी कि जितने ज़्यादा आपके लोग होंगे, उतने ज़्यादा आपके सुपरस्टार होंगे। यानी आपके दस लोग हैं तो आप समझ लीजिए आपके दस लेग में दस सुपरस्टार। क्लियर हो रही है? क्योंकि वो ट्रेनिंग ही अलग लेवल की है, वो सेशन ही अलग लेवल का है, वो एजुकेशन ही नेक्स्ट लेवल का है, राइट? तो फ्रेंड्स महासंग्राम के लिए जुड़ जाइए। अभी तक जिनको जानकारी नहीं थी वो जानकारी ले ले कि हमारा पंद्रह, सोलह, सत्रह तीन दिन का लगातार वर्कशॉप महासंग्राम के नाम से है, जो कि जूम के द्वारा होता है। रात के आठ बजे जूम पे हमें ये ट्रेनिंग मिलती है, जिससे कि हमारे आपको, हमारे और आपके बिजनेस में बहुत बड़ी सफलता मिलेगी। आज हम तो इस बिज़नेस में हैं, मगर हम लोगों को कैसे इस बिज़नेस में लाएँ? आज हम तो इस बिज़नेस में काम कर रहे हैं, हम अपने लोगों को इस बिज़नेस में कैसे काम कराएँ? तो फ्रेंड्स, इस चीज़ को सीखने के लिए और अपने माइंड से कैसे आपकी सेल बढ़े, कैसे आपका टर्नओवर बढ़े, कैसे आप लोगों तक प्रोडक्ट बताएँ, कैसे लोग आपकी बातों को आसानी से समझे, कैसे आपका बिज़नेस तेज़ी से बढ़े, ये सारे क्वेश्चन का आंसर फ्रेंड्स आपको महासंग्राम में मिलने वाला है। तो फ्रेंड्स हो जाइए तैयार बढ़कर जमकर बढ़ाने के लिए अपना व्यापार, क्योंकि हमारे आपके बीच आ चुका है महासंग्राम। तो फ्रेंड्स आज मेरी कोशिश नहीं, मेरा पूरा दावा है कि हमें आठ बजे की, आठ बजने के पंद्रह मिनट पहले, यानी कि सात पैंतालीस पे ही हमें अपने आप को जूम पे कनेक्ट कर लेना है। लिंक और पोस्टर आपको आपके व्हाट्सएप पे मिल जाएगा। और जिनको, जिनके पास हमारे साथ में ग्रुप में नहीं है, वो डीएन सिंह सर के नंबर पे कॉल करके, बात करके महासंग्राम सेशन का लाभ लेने के लिए, ये वर्कशॉप को वर्चुअली अटेंड करने के लिए मोबाइल के थ्रू आप सर का नंबर नोट कर सकते हैं, nine two three five double five three six two seven. Again मैं रिपीट करती हूँ, nine two three five double five three six two seven. ये डीएन सिंह सर का नंबर है, जिससे जिन पे आप कॉल करके अगर आप ग्रुप में नहीं हैं तो आप सर से बात करके आप लिंक और पोस्टर ले सकते हैं और इस महासंग्राम का हिस्सा बन करके अपने बिज़नेस को भी एक बड़ा मुकाम, एक बड़ी पहचान दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज हमें पूरी तैयारी के साथ रहना है और अभी से हमें जुड़ जाना है अपनी पूरी टीम की कॉलिंग में, क्योंकि मैं खुद भी वही करने जा रही हूँ। और मैं कहना चाहूँगी आप सभी को कि आप अपनी पूरी लिस्ट बनाएँ और लिस्ट बना करके फ्रेंड्स आप अटेंडेंस लगाएँ, क्योंकि देखिए फ्रेंड्स आपको मैं दिखाना चाहूँगी कि मैं खुद भी देखिए अटेंडेंस लगाती हूँ। कल मैंने जबकि जल्दी जल्दी में मैंने रफली लिखा, बट मैंने अपने सारे लोगों की देखिए मैंने पूरी अटेंडेंस लगाई हुई है, जो जो लोग हमारे साथ में थे, राइट। तो फ्रेंड्स आप सबको आईडी पासवर्ड मिल जाएगा, आप मेरे कमेंट बॉक्स में मीन्स की मेरे मैसेज बॉक्स में जाकर के मैसेज कर सकते हैं, वहाँ के थ्रू हम भेज देंगे। मगर हमें पंद्रह मिनट पहले खुद को कनेक्ट कर लेना है, क्योंकि पंद्रह मिनट पहले अगर आप खुद को नहीं कनेक्ट करेंगे तो आपको फिर एंट्री मिलने में मुश्किल होगी, क्योंकि सीट बहुत लिमिटेड है, बहुत लिमिटेड सीट है। जब बताइए कि लोगों को जानकारी नहीं थी तब 300 लोग आ गए, मगर सोचिए अब जिनको जानकारी हो गई है इस इस वर्ल्ड वाइड पेज पे, तो फ्रेंड्स सोच लीजिए कि आज तो संख्या फिर बढ़ने वाली है। तो फ्रेंड्स आप समय के पहले आप उस सेशन को अटेंड करें, उस सेशन में कनेक्ट हो, ताकि आप महासंग्राम का लाभ लें और हर एक इंसान अपने ऊपर क्राउन प्रेसिडेंट बनने की मोहर लगाए। तो आप सबसे मिल करके मुझे बहुत अच्छा लगा और चलते चलते बस मैं एक लाइन के माध्यम से अपनी बारी को समाप्त करना चाहूंगी कि फ्रेंड्स, ज़िंदगी में जब संघर्ष हो तो जीने का मज़ा ही कुछ और होता है और संघर्ष से जब मिलती है सफलता तो वो मंजर ही कुछ और होता है, वो मंजर ही कुछ और होता है। और फ्रेंड्स, आप सबको मैं कहना चाहूँगी कि जाते जाते एक शानदार म्यूज़िक के साथ मैं आप सबसे अलविदा लूँगी, क्योंकि जब आपके साथ मैं खुशी के साथ आती हूँ और खुशी के साथ जाती हूँ तो फ्रेंड्स मुझे भी बहुत अच्छा लगता है। और मैं पूरा पूरा मैंने अपना वन आवर्स दिया हुआ है, राइट? मैं पूरे पूरे वन आवर्स आपके बीच थी और मैंने अपने पूरे सेशन को कंप्लीट किया है। और आप सभी पूरी लिस्ट बना करके अपनी अटेंडेंस लगाएँ अपने लोगों की, क्योंकि जितने ज़्यादा आपके लोग होंगे क्वांटिटी ऑफ़ द पीपल उतने ज़्यादा आपके उस महासंग्राम सेशन में सुपरस्टार होंगे, क्योंकि उसमें हर एक इंसान कहीं ना कहीं सुपरस्टार निकलेगा, जो नया होगा और पुराने लोग चेयरमैन और क्राउन प्रेसिडेंट निकलेंगे, राइट? तो फ्रेंड्स क्या बात है, सबके कमेंट्स में देख पा रही हूँ कि बहुत ही
कर सकते हो, सारे जहां को तुम बदल सकते हो, रहे मनों से चलो पूरे।
क्या बात है, ये भी आईएमसी का न्यू सॉन्ग है। हल्ला बोल हल्ला बोल हल्ला बोल हल्ला बोल हल्ला बोल हल्ला बोल
IMC का हल्ला बोल, खुशियों के बजा कर ढोल, घर घर जाके हल्ला बोल, आईएमसी का हल्ला बोल, आईएमसी का हल्ला बोल, आईएमसी का हल्ला बोल।
हल्ला बोल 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 हल्ला बोल। So friends, thank you so much to everyone. आप सब हमारे बीच लगातार बने रहे और कल के सेशन में तो आप सभी रहिएगा ही रहिएगा एक बजे। और आज के महासंग्राम, आज हमारा सेकेंड डे है और कल हमारा थर्ड डे है, तो ये दोनों दिन हमें महासंग्राम का लाभ लेना है। और good I M C, thanks to all.